अब बात दिल्ली के दिल दहला देने वाले कंझावला मामले की करते हैं। अंजलि डेथ केस में FSL की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा हुआ है। कार की शुरुआती फॉरेंसिक जांच में यह पता चला है कि हादसे के बाद अंजलि कार के अगले बाएं पहिए में फंसी थी। ज्यादातर खून के धब्बे कार के फ्रंट लेफ्ट टायर में ही मिले हैं। फॉरेंसिक जांच के दौरान कार के नीचे दूसरे हिस्से में भी खून के धब्बे मिले हैं। हालांकि अंजलि कार के अंदर थी, इस बात का अभी कोई सबूत नहीं मिला है। वहीं गिरफ्तार सभी आरोपियों के खून के सैंपल्स भी फॉरेंसिक जांच के लिए FSL भेज दिए गए हैं। जांच के बाद ये पता चलेगा कि उस रात पांचों आरोपी शराब के नशे में धुत थे या नहीं। वैसे अभी तक की रिपोर्ट में यही बात सामने आई है कि उस रात कार में सवार पांचों आरोपियों ने जमकर शराब पी थी। और कुमार सोनू हमारे सहयोगी इस खबर पर लगातार नजर बनाए हुए हैं और हमारे साथ जुड़ भी चुके हैं। कुमार सोनू, FSL की जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट सामने आई है वो तमाम इशारे कर रही है। सबसे पहली बात की जो कार का लेफ्ट साइड होता है, यानी कि जो को ड्राइवर सीट होती है, उस टायर के नीचे लड़की फंसी थी अंजलि, जहां उसके खून के स्पॉट्स मिले हैं। कार के अंदर स्पॉट्स को लेकर अभी जांच होनी बाकी है। और क्या कुछ FSL की इस रिपोर्ट में सामने आया है?
ये बहुत ही कम निवेश पर पैकर्स एंड मूवर्स बिजनेस शुरू करके महीने का पांच लाख कमाते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
देखिए ज्योत्सना, मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले INDIATV वो चैनल था जिसने सबसे पहले ये बताया था कि लड़की का जो पैर है वो फ्रंट एक्सल में को ड्राइवर सीट के वाले व्हील में फंसा था, क्योंकि वो वहां पर रोल ऑन हुआ, उसके बाद लड़की फंस गई, गाड़ी के नीचे आ गई, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस इस गाड़ी का कम होता है, तो ऐसे में वो जो है रगड़ती हुई चली गई। लेकिन सवाल ये है कि अभी भी पहले दिन से ही हम लगातार सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर तेरह किलोमीटर तक गाड़ी को से जो है लड़की को घसीटा गया, क्या लड़कों को वाकई में नहीं पता था? लेकिन दूसरा पहलू यह है कि पुलिस को क्यों नहीं पता चला? तेरह किलोमीटर न्यू ईयर की रात इतनी सारी पिकेट थी, पेट्रोलिंग गाड़ियां थी, इसके अलावा पीसीआर वैन की तैनाती थी एक्स्ट्रा, लेकिन बावजूद इसके एक्स्ट्रा स्टाफ होने के बावजूद भी तब भी जो है तेरह किलोमीटर में एक भी पुलिस वाले ने उस गाड़ी को रोकने की जहमत नहीं उठाई। ये एक बड़ा सवाल है। फिलहाल जो पुलिस है वो उस पूरे मामले की जांच कर रही है। FSL की तरफ से भी ये साफ कर दिया गया है कि कुछ ब्लड के ट्रेसेस फ्रंट व्हील पर मिले हैं, क्योंकि ब्लड बहुत सारा लगा हुआ है गाड़ी पर नीचे, क्योंकि लगातार लड़की को तेरह किलोमीटर तक रगड़ा गया। तो ऐसे में अब आरोपियों से जो है delhi police लगातार पूछताछ कर रही है, जिसके बाद अब एक बार फिर उसमें जो है आज क्योंकि सुबह हुई है, तमाम जो अधिकारी हैं वो धीरे-धीरे थाने पहुंच रहे हैं और यहाँ पर पूछताछ होगी। हालांकि आरोपियों को पुलिस स्टेशन सुल्तानपुरी में नहीं रखा गया है, उन्हें जो है किसी दूसरे पुलिस स्टेशन में रखा गया है। वहां पर जो है आईओ पहुंच चुके हैं, वो उनसे पूछताछ कर रहे हैं, क्योंकि रिमांड का टाइम लगातार खत्म।
कुमार सोनू, एक बात और बताइए, क्योंकि ब्लड सैंपल्स आरोपियों के भी लिए गए हैं, तो वो रिपोर्ट्स कब तक आएंगी? ऑफिशियली इस बात का पता कब चलेगा कि क्या वो नशे में धुत थे या नहीं?
देखिए, आधिकारिक तौर पर माना जा रहा है कि शुक्रवार शाम तक जो है FSL अपनी रिपोर्ट delhi police को सौंप सकती है। जो पांचों आरोपियों के ब्लड सैंपल लिए गए थे, उन पांचों आरोपियों की जो ब्लड सैंपल की रिपोर्ट है वो शुक्रवार शाम तक FSL delhi police को सौंप सकती है, जिसके बाद तस्वीर साफ हो जाएगी आधिकारिक तौर पर, यानी कि एक पक्के सबूत के तौर पर कि आरोपियों ने शराब पी हुई थी या नहीं।
चलिए कुमार सोनू, आप बने रहिए हमारे साथ, वापस आपका रुख करेंगे। इसी बीच अंजलि की पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आ गई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह का खुलासा हुआ है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह कहा गया है कि अंजलि की मौत घसीटने की वजह से हुई थी। उसके सिर, रीढ़ और शरीर के निचले हिस्से में गंभीर चोट लगी थी। अंजलि की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में रेप की पुष्टि नहीं की गई है।
ये बहुत ही कम निवेश पर पैकर्स एंड मूवर्स बिजनेस शुरू करके महीने का पांच लाख कमाते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
हालांकि ये अभी डिटेल्ड पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं है, ये भी प्रारंभिक रिपोर्ट है जिसमें इन तमाम बातों का खुलासा हुआ है। डिटेल्ड पोस्टमार्टम रिपोर्ट आना अभी बाकी है और जब डिटेल्ड पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आएगी उसके बाद इस मामले से जुड़ी हुई कुछ और बातें हैं, कुछ और सवाल हैं जिनके जवाब मिल पाएंगे। हालांकि रेप का आरोप परिवार की तरफ से लगाया जा रहा था, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि अंजलि के साथ रेप नहीं हुआ है। उसको सिर में, रीढ़ की हड्डी में और शरीर के निचले हिस्से में गंभीर चोट आई थी और घसीटने की वजह से उसकी मौत हुई है। ये भी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने आया है। तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट और FSL की प्रिलिमिनरी रिपोर्ट सामने आ चुकी हैं, डिटेल्ड रिपोर्ट सामने आनी बाकी है और जब ये डिटेल्ड रिपोर्ट सामने आएंगी उसी के बाद इस मामले से जुड़े हुए कुछ अहम पहलू हैं, कुछ अहम बातें हैं जिनका पता चल पाएगा। हालांकि पुलिस की तरफ से भी इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी और पुलिस ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसे हत्या मानने से इनकार कर दिया था, इसे हादसा कहा था।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।